हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके? मेरा नाम है प्रमोद। तो दोस्तों यहाँ पे ठीक टेन डेज बाद iQOO 7 में एक और नया सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिला है। और मैं बता दूं दोस्तों, जो iQOO 7 में पिछला अपडेट आया था ना, वो बहुत ही बकवास था। मैं ये कह सकता हूँ कि iQOO 7 में जितने अपडेट देखने को मिले थे ना, वो सबसे बकवास अपडेट था वो, क्योंकि उस अपडेट में बहुत सारे Bugs, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आपके iQOO 7 में देखने को मिले थे,
साला तुम मेरे को मारेगा, तुम मेरा।
जिस वजह से बहुत सारे iQOO 7 यूजर्स, अ, एंड्रॉयड 12 से एंड्रॉयड 11 में रोल बैक हो गए थे। ऑलरेडी मैं भी रोल बैक हुआ था, लेकिन इसके ऊपर video बनाना था, इसलिए मैंने अपने फ़ोन को दोबारा एंड्रॉयड 12 में अपडेट किया हूँ। तो दोस्तों आज इस video में ना जो iQOO 7 में नया अपडेट जारी किया गया है उसके बारे में बात करने वाले हैं कि क्या इसकी साइज़ है, क्या इसका वर्जन है और क्या कुछ इस अपडेट में देखने को मिला है। क्या जो पिछला अपडेट में Bugs प्रॉब्लम देखने को मिले थे उसको इस अपडेट में कंसीडर किया गया है कि नहीं किया गया है। तो बने रहिएगा दोस्तों video के एंड तक। video अच्छी लगे तो यार लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कि आपके iQOO 7 में क्या नया अपडेट देखने। तो दोस्तों iQOO 7 में नए अपडेट के लिए मैं अपने फ़ोन की सेटिंग्स में ले चल रहा हूँ और सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे सिस्टम में अपडेट में देख सकते हैं कि एक नोटिफिकेशन शो हो रहा है कि मेरे iQOO 7 में ये अपडेट आया हुआ है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो अपडेट आया उसका इंटरफेस सामने आ जाएगा। और बात करें दोस्तों iQOO 7 में जो नया अपडेट जारी किया गया है उसके वर्जन की, तो वो है 6.70.39 और इसकी साइज़ की बात करें तो 240 MB के आसपास की साइज़ है। और क्या कुछ इस अपडेट में देखने को मिला है, तो मैं कहूँगा दोस्तों यहाँ पे iQOO ने iQOO 7 के सिस्टम पे काम किया है। जो भी थोड़ा बहुत Bugs आपको पिछले अपडेट में देखने को मिले थे उसको भी इसमें कंसीडर किया गया और साथ में सिक्योरिटी पैच को अपडेट किया गया है। अगर अपडेट लॉग की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, fix the occasional issue where an exception occur to the fingerprint unlock display in some scenario. ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को देखने को मिला था, इवन मुझे भी देखने को मिल रहा था कि जब हम किसी को कॉल करते थे ना तो जो फिंगरप्रिंट का आइकन होता था वो डिस्प्ले पे दिखाई देता था, तो उसको भी यहाँ पे फिक्स करने की बात की गई है। वहीं पे साथ में जो सिस्टम रिस्टार्ट हो रहा था उसको भी फिक्स कर दिया गया। आप देख सकते हैं fix occasional issue occurred system restart to improve system stability. हालांकि ये प्रॉब्लम मुझे अपने iQOO 7 में देखने को नहीं मिला था। वहीं पे दोस्तों आप नीचे देख सकते हैं कि आपके फ़ोन के सिक्योरिटी पैच को अपडेट कर दिया गया है जो कि मार्च 2022 का है। हालांकि इस अपडेट में कहीं मेंशन तो नहीं किया गया है कि इस अपडेट में जो battery drain की इशू आ रही थी या फ़ोन लैग कर रहा था उसको फिक्स किया गया है कि नहीं किया गया है। तो इसको एक बार हम डाउनलोड करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, यूज़ करेंगे और देखेंगे कि इस अपडेट के बाद जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो कैसा है। तो उसके लिए चैनल Subscribe जरूर कर लीजिएगा। तो एक बार इसको हम डाउनलोड पर लगाते हैं और देखते हैं कि कितना टाइम लगता है इस पूरे प्रोसेस में, ठीक है ना।
तो दोस्तों जो मेरे iQOO 7 में अपडेट आया था ना, ऑलरेडी उसको इंस्टॉल कर चुका हूँ और इस पूरे प्रोसेस में तीन से चार मिनट का टाइम लगा है, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगा है। और बात करें दोस्तों अपडेट की तो आप देख सकते हैं मेरा जो फ़ोन है वो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर पर रन कर रहा है, वो है 6.70.39। और इस अपडेट के बाद अगर सिक्योरिटी पैच की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो फ़ोन का सिक्योरिटी पैच है वो फर्स्ट ऑफ मार्च का देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों ये तो अपडेट रहा, खैर इस पर हम यूज करेंगे अपने iQOO 7 को और देखेंगे कहाँ कहाँ इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। और आप कमेंट सेक्शन में बता भी सकते हैं कि क्या कुछ प्रॉब्लम फिक्स हुआ है इस अपडेट के बाद। तो दोस्तों आज की video में बस इतना ही। video अच्छी लगी है तो लाइक करिए। धन्यवाद।